किसान साथियों, अगर आप थ्रेशर लेना चाहते हैं या फिर पलटी प्लाऊ लेना चाहते हैं और आप सोच रहे हैं कि यार इसमें कहीं से सब्सिडी मिल जाए तो कितनी अच्छी बात है, तो किसान भाइयों आज आपके लिए बहुत ही शानदार खुशखबरी लेके आया हूँ। अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो मध्य प्रदेश सरकार ने लॉटरी निकाली हुई है। अगर आप थ्रेशर लेना चाहते हैं या फिर पलटी प्लाऊ लेना चाहते हैं तो इन दोनों के लिए लॉटरी निकाली हुई है। चलिए उसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो दिनांक 29 दिसंबर 2023 दोपहर 12 बजे से 7 जनवरी 2024 तक कृषि यंत्र जैसे कि मल्टीक्रॉप थ्रेसर, axial flow paddy thresher 35 HP से अधिक, मतलब इनमें ट्रैक्टर आपका 35 एचपी से अधिक लगने वाला है और इनकी क्षमता होने वाली है चार टन प्रति घंटे की हिसाब से। सिमिलरली आपका ये मल्टीक्रॉप थ्रेसर है, एक्सियल फ्लो पेडी थ्रेसर 35 एचपी से अधिक ट्रैक्टर और आपका जिसकी जो कैपेसिटी है वो चार टन प्रति घंटे से अधिक से है। और इसके अलावा जो है वो है रिवर्सेबल प्लाऊ या फिर मैकेनिकल प्लाऊ या हाइड्रोलिक प्लाऊ के आवेदन पोर्टल पर आमंत्रित किए जा रहे हैं। इच्छुक कृषक आवेदन करने हेतु निर्धारित धनराशि का भुगतान ऑनलाइन पेमेंट गेटवे के माध्यम से कर ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। सो किसान भाइयों, यहाँ पर आपने देखा कि 29 तारीख से आपकी लॉटरी खुल रही है। सो उसमें अगर आप थ्रेशर लेना चाह रहे हैं या फिर पलटी प्लाव लेना चाह रहे हैं तो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। सो आइए जानते हैं कि आवेदन में आपका पेमेंट कितना लगने वाला है। तो पेमेंट के लिए अगर आप मल्टीक्रॉप थ्रेशर में की बात करें जिसकी कैपेसिटी चार टन से अधिक होने वाली है, अगर आप पाँच हज़ार रुपये से आवेदन करते हैं तो आपको इसमें सब्सिडी मिलेगी किसान भाइयों एक लाख रुपए, अगर आपका नाम आ जाता है सब्सिडी में। अगर आप यहाँ पे एक और मल्टीक्रॉप थ्रेशर के लिए है जिसमें आपका जो अमाउंट है वो दस हज़ार रुपये है अप्लाई करने के लिए, तो अगर आप किसान भाइयों दस हज़ार रुपये से अप्लाई करते हैं तो फिर आपको इसमें ढाई लाख रुपए तक की सब्सिडी मिल जाएगी। अगर हम रिवर्सेबल प्लाऊ की बात करें उसमें आपको पाँच हज़ार रुपये लगने वाले हैं। तो अगर उसमें सब्सिडी की बात करें कि सब्सिडी कितनी आएगी, तो सब्सिडी किसान भाइयों उसमें आपको चालीस हज़ार रुपये मिलने वाली है। तो इस तरीके से ये मध्य प्रदेश सरकार ने जो लॉटरी सिस्टम निकाला है उसके बारे में जाना हमने। और अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपको एक ऐसा वीडियो बना के दूंगा जिससे कि आप अपने मोबाइल से ही इसमें अप्लाई कर पाएंगे कि इसे पेमेंट करना है, क्योंकि इस बार आपको डीडी जमा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस बार आप डायरेक्ट आपके फ़ोन पे, गूगल पे से भी इसका पेमेंट कर सकते हैं। सो किसान भाइयों, आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी आप ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो चाहिए कि हमें अप्लाई कैसे कर सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। बाकी ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है, मैं एमपी गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है उसी से आपको दे रहा हूँ किसान भाइयों। सो ये कोई फेक इन्फॉर्मेशन नहीं है, आप खुद भी यहाँ पर जाकर सर्च कर सकते हैं। एम पी डी बी टी जो वेबसाइट का एड्रेस है वो एम पी डी बी टी है। सो यहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। Thank you किसान भाइयों।